Hello everyone, welcome back to my channel Pushpa Singh all in one channel. आशा करती हूँ कि आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे, मैं भी बहुत अच्छी हूँ। आज की जो video है वो मैं एक hand wash लेके आई हूँ कि हम घर पे ही कैसे hand wash को बना सकते हैं और बिना पैसा खर्च किए ही। तो क्योंकि handwash एक ऐसा लिक्विड है जो हर घर में, चाहे वो कोई भी परिवार हो, यूज़ करता ही करता है। मैक्सिमम दो से तीन बार तो दिन में करता ही है। तो उसी के बारे में video है। तो हर घर में दो तीन बाथरूम होते हैं, तो टुकड़े जो होते हैं वो बच जाते हैं, तो उनको हम क्या करते हैं कि रख देते हैं या फिर निकालते समय वो नीचे गिर जाते हैं या फिर वो झाड़ू के साथ फिर वो डस्टबिन में चले जाते हैं। तो इसका सबसे अच्छा उपाय है कि जो भी छोटे टुकड़े जब हो जाए या साबुन बच जाए तो इसको किसी डब्बे में, इस तरह से डब्बे में फिल करके आप उसको इकट्ठा करते जाइए। और जब इकट्ठा हो जाए तो उसको क्या करना है कि एक पानी में या गर्म पानी में इसको ये जो भी साबुन के टुकड़े हैं उसको डाल दीजिए ऐसे। और थोड़े देर बाद जो है, आधे एक घंटे बाद इसको चाकू की सहायता से इसको कट करना है, क्योंकि आधे घंटे बाद ये थोड़ा सा जो है सॉफ्ट हो जाएगा साबुन, तो अच्छी तरह से ये कट जाएगा। तो इस तरह से देखिए मैंने थोड़ा सा घोला है और उसके बाद इसको मैं कट कर रही हूँ यहाँ। तो अच्छी तरह से कट जाएगा और फिर उसके बाद थोड़ी देर बाद छोड़ने के बाद जो सारे साबुन है वो अच्छी तरह से गल जाएंगे। और इसकी खुशबू और अरोमा बहुत ही सुंदर होती है। और क्योंकि कई साबुन के टुकड़े होते हैं और डिफरेंट कलर के साबुन के टुकड़े होते हैं, तो इससे जो है वो काफ़ी अच्छे होते हैं। तो देखिए जो है यहाँ पे मेरे सारे जो हैं घुल गए हैं साबुन। और इस तरह से देखिए कितनी गाढ़ी हुई है झाग के साथ। तो उसके बाद क्या करेंगे कि जो भी आपके घर में hand wash सेसे हो तो उसमें इसको आप फिल कर दीजिए।
और सैसे की बात करें तो हर घर में अवेलेबल रहते हैं, दो तीन एक्स्ट्रा रहते ही रहते हैं। जब पुरानी हो जाती है तो हम नया भी ख़रीद लेते हैं, तो इसकी कोई चिंता है नहीं, सबके घर में अवेलेबल होगा। तो बस क्या करना है, इसको इसमें फिल कर देना है। तो बिना पैसे खर्च किए हम दो तीन बॉटल जो है ये hand wash जो है तैयार कर सकते हैं। और इस तरह से तो देखिए कितनी अच्छी तरह से ये हो गया। तो मैंने दो में किया है, एक मैं अपने और एक मैंने अपने सिंक के पास रखा है। देखिए कितनी अच्छे से ये तैयार हो गया है एक बॉटल। और दूसरा जो है ये मैं अपने किचन में रख रही हूँ, क्योंकि किचन में भी hand wash की बहुत ही ज़रूरत होती है।
और उसके बाद यहाँ पे मैं धो के दिखा रही हूँ कि कैसे ये काम करता है। आप सोच रहे होंगे कि ये काम करेगा कि नहीं करेगा, तो प्रूफ देख लीजिए कितनी अच्छी तरह से हाथों में झाग हो गया है और अच्छी तरह से जो हमारे हैं हाथ हैं अच्छी तरह से धुल जाएंगे। तो आशा करती हूँ कि वीडियो काफ़ी आप लोग को पसंद आया होगा और पसंद आया होगा तो अपने फैमिली और फ्रेंड के साथ इसे ज़रूर शेयर करिए और अपना फीडबैक मुझे ज़रूर दीजिए। तो और जो मेरे चैनल पे नए हैं प्लीज़ मेरे चैनल को subscribe करिए और BEL icon को ऑल पे क्लिक करिए इसी तरह के इंटरेस्टिंग video देखने के लिए। इस तरह करके हम अपने पैसे को थोड़े थोड़े बचा सकते हैं और hand wash ख़रीदने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो चलिए फिर अगले video में मिलती हूँ किसी और टॉपिक पे। तब तक के लिए bye bye and take care, love you all.